गुड़ मॉर्निंग ओल उफ यू माइसेल्फ अटेल बीना आज मैं आपको स्टैंडर्ड एड का संस्कृत पढ़ाने वाले हूँ हमारा लेशन जो है वो है बिलश्यवारी नकदापी में शुरूता इसकी एक्सरसाइज थोड़ी सी चेंज हुई है इसलिए मैं आपको ये एक्सरसाइज फिर से सिखा रही हूँ आपको ये एक्सरसाइज आपकी नौट बुक में लिखने की है सिलेबर्स के अनुसार इसमें थोड़ा सा चेंजिस किया गया है तो विद्यार्थी मित्रो आज हम एक्सरसाइज द्वितिय लेशन बिलेश्यवाणी नकधापी में सुरुता इसकी प्रश्णा व्यास हम करेंगी फर्स्ट क्विस्चन है उच्चारन पुरुंतह हमें उच्चारन करना है कश्मी चितह शुद्धात सीपत पद्धतिय विचितनय एत चुत्वा समाहनम साधीद्वदम बैसन अत्रस्त मनसाम प्रतीद्वनी यह उच्चारन है वो फर्स्ट क्विस्चन है सेकेंड क्विस्चन एक पदेन उत्तर लिखता है एक पदेन उत्तर लिखता वो प्विस्चन हमारा सेकेंड है तो विद्यार्थी मित्रों हम प्विस्चन टू से लिखने की शुरुआत करतें सिहस्य नाम किम तो हम आगे पढ़ चुके हैं कि सी का नाम क्या था तो इसका आंसर हम लिखेंगे सिहस्य नाम किम तो फर्स्ट का अंसर है खर नखर सेकंड विशन गुरुहाया स्वामी कह आसी तह गुरु के जो स्वामी थी उसका नाम क्या है ददी पुच्छ थर्ड क्वेश्चन है सी है कस्मीन समय गुरुहाया समी पे आगत तो कब आता था सुर्यास्त समय सुर्यास्त समय फोर क्वेश्चन है हस्त पादा दिकाह क्रियाह के इशायन प्रवन्ति तो इसका अंसर है बैस अनत्र स्त्रप मन्साम फाई क्वेश्चन है गुरुहा केन प्रतीद्वनीता उच्छ गर्जनेन यहां हमारा क्वेश्चन टू फिनिश होता है क्वेश्चन त्री पून वाक्यन उत्तरत हमें पून वाक्यमें उत्तरितना है है इसका फ्रस्ट क्वेश्चन है खर न खर है कुत्र प्रतीवस्ति स्मा अब हम इसका आंसर लिखेंगे इसका उत्तर है खर न खर है कस्मी चित वने प्रतीवस्ति स्मा सेकेंड क्वेश्चन है महती गुरुहा द्रस्टवा सीह कीम अचिंत यत इसका उत्तर है महती महती गुरुहा द्रस्टवा सीह अचिंत यत नुनम इतश्या गुरुहाया रात्रो को अपी जीव आगश्यंती अत्र अत्रेव निगूडो बुद्वा तिस्टामी इती थर्ड क्वेस्चन सुंगा लह कीम अचिंत यत इसका उत्तर है शुंगा लह अचिंत यत अहो फिस्टो स्मीन नुनम अस्मीन बिले सिह अस्ति इती तर्क यामी तता की करवानी हमारा फूर क्वेस्चन है सुंगा लह कुत्र पलाईत इसका उत्तर है सुंगा लह दूर पलाईत हमारा फाइन नंबर का क्वेस्चन है ग्रुहा समीप मागत्य सुंगाल की पश्यंती पश्यंती इसका उत्तर है ग्रुहा समीप मागत्य सुंगा लह पश्यंती सीह पद्यंती पद्यंती सीह ग्रुहाया पद्यंती क्वेस्ट सिक्स कह सोभते इसका उत्तर है या अनागत कुरुंते सं सं सोभते या आमारा क्वेस्चन 3 खतम होता है क्वेस्चन 4 क्वेस्चन 4 रेखांकित पदानी आदूत्य प्रश्ण निर्मान पुरुंत फर्स्ट हमारा जो सेंटेंस है वो है शुद्धांत तो सिह कुत्रापी आहार न प्राप्तवान इसके निचे शुद्धांत के निचे अंडर्लाइन है तो इसका अंसर होगा की दुरुशा श्रीह श्रीह कुत्रापी आहार न प्राप्तव वान यह उसका उत्तर है सेकेंड दधीपुच नाम शुंगाल शुंगाल गुरुहाय स्वामी आसी तह यहां दधीपुच के निचे अंडर्लाइन की गई है तो हमें उसका आंसर लिखना है की दुरुशा नाम शुंगालह गुरुहाया स्वामी आसी तह थड़ एशा गुरुहा स्वामीन सदा सदा आहवान करोती इसका उत्तर है यहां स्वामीन के निचे अंडर्लाइन दी गई है तो एशा गुरुहा की सदा आहवान करोती हमारा फोर संटेंस है वल सनत्रस्त मन्शा वल सनत्रस्त मन्शा हस्त पादादिका क्रिया न प्रवर्तंते इसका इसका उत्तर है हस्त्र पादादिका के निचे अमे लाइन दी गई है तो इसका आंसर आंसर आहवा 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 वल सनत्रस्त मन्शा कश्य क्रिया न प्रवर्तंती हमारा लास्ट क्वेश्चन है आहनेन श्रुंगाल बिले प्रविश्य सिहश्य बोज्य बविश्यंती इसका उत्तर है यहां हमें बिले के निचे लाएं दी गई है आहेल श्रुंगाल हो कुत्र प्रविश्य सिहस्य बोज्य बविश्यंती यहां हमारा पेशन फूर खतम होता है क्वेश्चन फाइब गटना क्रमा अनुशार वाक्यानी लिखत पाठ के अनुशार हमें यहां वाक्य लिखने हैं तो हम फर्स्ट कंसा वाक्या आएगा यानि कि कंसा सेंटेंस है तो इसका हम उत्तर लिखेंगे फर्स्ट परीप्रमान सीह शुरुद्धान तो जाते सेकेंड है सीह एका महती गुरुहा अप्शत थोड हमारा है गुरुहा या स्वामी ददी पुच्छ नाम शुंगा लह समाग च्छन्त फोर नंबर का हमारा सेंटेंस है गुरुहाया हो अपी अस्ती इती शुंगा लश्य विचार हो हमारा फाइन नंबर का है दुरस्थ शुंगा लह शुंगा लश्य विच्छ नंबर का सेंटेंस है सीह सुंगा लश्य आहवान मकरूत और हमारा लास्ट जो सेंटेंस है दूर पलाय मान सुंगा लह स्लोकम पढ़नत यहां हमारा क्विच्चन फाइब फिनिश होता है क्विच्चन शिक्स यथा निर्देश मुक्तरम निर्देश मुहती कुरुहा दुरुष्टवा सह अचिंतयत अस्मीन वाक्के कती विशेशन पदानी संख्याया संख्याया अपी लिखत यहां हमें विशेशन पदानी पर लिखने ही तो इसका उत्तर है अस्मीन वाक्के द्वे फिशेशन पदे तद्धा एकाम इत्वेशन प्रथम विशेशन द्वाम ये वन नमबर करेंगे ये तू महतिम इती द्वीतिय विशेशन पदान दू पदे ये एकाम और महति सेकंड प्रिश्चिन हमारा तद हम अश्य आहवान करोमी अत्र अहम इती पदा कस्मे प्रयुक्त इसका उत्तर है अत्र अहम इती पदा सिहाय प्रयुक्तम हमारा थड़ प्वेश्चन यदी तौ मान अहयसी अस्मीन वाक्य क्रतूपदा किम इसका उत्तर है अस्मीन वाक्य तौपदा तौपदा इती प्रतूपदा प्रतूपदा क्वेश्चन क्वेश्चन 4 सिह प्रतूपदा प्रत्धती गुरुःाया प्रविस्टा द्रश्यंते अस्मीन वाक्के क्रिया पद किम इसका उत्तर है अस्मीन वाक्के द्रश्यंते इती क्रिया पदम यहां क्रिस्टन फोर में द्रश्यंते क्रिया पद है अब क्रिस्टन फाइब वनित्रे संसत्र समागता जरा अस्मीन वाक्के अबड़्यों पद्रश्यंते अस्मीन वाववड़्यों पद्रश्यंते अबड़्यों पद्रश्यंते अववयों पद्रश्यंते तत्र, इती Question 7 कश्मीन वने व्यादह जालत से विश्यन्ति यहां पर हमें एक पैरेग्राप दिया गया है मन्जूशात में से हमें सब्दों की पूर्ती करनी है चुस करके हमें रिक्तसानों की पूर्ती करनी है यहां अस्मीन वने दुरे व्यादह जालत इस्त्रिय पत्र स्तितह क्रमशह आकाशतह सपरिवारह कपोत राजह चित्रो ग्रीवा आकाश्यंतह परन्तू कपोत परन्तू कणेता तंडूगान पश्यत यदी देशा लोबो जात पर राजा सहमत नाशितह तश्य युक्ति आसितह तरही वने ओपी मनुष्य नाशित कुत्र तनूडुलानं संभवः यदा राजा उपदेश्यंतह अस्विक्रूत्य कपोता तनूडुलानं संभवः यदा राजा खादित प्रवंता जाले तदा निर्पातिता अता उक्तेश सहसा विद्विधिनम नक्रियाम यहां हमारा लेशन सेकेंड जो हमारी न्यू एक्सराइज है यहां पे खतम होती है विद्यार्थी मित्रों आपको यह एक्सराइज आपकी नॉटबुक में लिखनी है